हेलो एवरीवन, मैं अर्चना पांडे ERAWORLD के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। संस्था के द्वारा जो DAILY ANSWER WRITING SERIES चलाई जा रही है जीएस में, उसके DAY 5 में जो करंट अफेयर के क्वेश्चन लिए गए हैं उसको आज मैं डिस्कस करूँगी, जिससे आइडिया होगा कि कैसे आंसर लिखे जाते हैं। तो आइए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है कि एक राष्ट्र और एक राशन कार्ड से आप क्या समझते हैं और उत्तरप्रदेश के संदर्भ में इसकी आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए, इसका आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। तो जैसा हम सभी जानते हैं कि जब कोविड नाइन्टीन के समय लॉकडाउन हुआ था, लॉकडाउन के समय जो हमारे मजदूर थे, दिहाड़ी मजदूर थे, शहरी गरीब थे, कचरा बीनने वाले और सड़कों पर रहने वाले और संगठित असंगठित क्षेत्र के जो अस्थायी श्रमिक थे, कारीगर का घरेलू कामगार थे, उनकी समस्याओं को देखा गया। और चूँकि एक राशन का एक राशन और एक राशन कार्ड की व्यवस्था न होने के कारण वो जिस राज्य में फंसे थे उन्हें वो, आ, खाद्यान्न की उपलब्धता नहीं हो सके, पा-, नहीं हो पा रही थी। इन्हीं सबको देखते हुए सरकार के द्वारा यह कदम उठाया गया है कि एक राशन कार्ड और एक देश और एक राशन कार्ड की क्या हो व्यवस्था की जाए। तो इसको आप अपने हिसाब से जैसा भी सही लगे कि इंट्रोडक्शन बना सकते हैं। जैसा यहाँ पे जो इंट्रोडक्शन हम बनाया गया है वो है कि विश्व स्तर पर खाद्य सुरक्षा की मूल अवधारणा यह सुनिश्चित करना है कि सभी लोगों को हर समय और अपने सक्रिय और स्वस्थ जीवन के लिए बुनियादी भोजन तक पहुँच प्राप्त हो और भोजन की उपलब्धता, पहुँच, उपयोग और स्थिरता की विशेषता हो, विशेष पहुँच हो। अच्छा, हम इसके साथ ये भी लिख सकते हैं जो एसडीजी का टू, एसडीजी का टू नंबर गोल है वह है जीरो हंगर, मतलब जीरो भुखमरी करने का जो लक्ष्य है आप उससे भी इसकी शुरुआत कर सकते हैं। फिर राशन कार्ड के बारे में बताना है कि ये कैसे नागरिक केंद्रित है और उसमें नागरिक केंद्रित है, कैसे ये खाद्य सुरक्षा अधिनियम जो हमारा है उसको पूर्ति करता है, इसमें कौन-कौन से शामिल होते हैं, इसमें क्या प्रावधान किए गए हैं। तो प्रावधान में अगर देखेंगे तो प्र-, इसके तहत जो सब्सिडी दी जाएगी उसमें थ्री रुपये पर केजी पर चावल और गेहूँ टू रुपीज़ पर केजी के हिसाब से वितरित किए जाएँगे। ये सारे इन्फॉर्मेशन हम लिखने के बाद एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना को एक्सप्लेन कर सकते हैं और उसके बाद हम यूपी के संदर्भ में आते हैं। अगर उत्तरप्रदेश के संदर्भ में आप जब क्वेश्चन की डिमांड है कि उत्तरप्रदेश के संदर्भ में देना है तो उत्तरप्रदेश में हमारे पास कुछ इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, जैसा कि जब पोर्टेबिलिटी की, जब पोर्टेबिलिटी के तहत राशन को किया, राशन कार्ड मांगा गया था तो इसमें क्या है कि कुछ असफलताएँ मिली थी, लेकिन उसके बावजूद भी बड़ी संख्या में परिवार ने राशन लेने में, अ, लेने में असमर्थ थे, फिर भी बड़ी संख्या में परिवार राशन लेने में असमर्थ थे, ये सूचना हम दे सकते हैं। फिर 78 पर परिवारों को राशन पोर्टेबिलिटी के बारे में जानकारी थी, उस समस्या के बारे में भी आप डिस्कस कर सकते हैं। चौदह, फोर्टीन परसेंट परिवारों ने ऐसे, अ, एफ, ऐसे ऐसे FPS, FPS fair price shop, fair price shop का दौरा किया जहां वे इसके राशन लेने के लिए पंजीकृत नहीं थे। इन्हीं सब चीज़ों को डिस्कस करते हुए कि कैसे यूपी में पोर्टेबिलिटी में प्रॉब्लम हो रही थी, कैसे अधिकांश परिवार, कुछ परिवार कुछ सफल हुए और कुछ असफल हुए, और अध्ययन में जो भी परसेंटेज आया, जैसे अध्ययन वाले राज्यों, सभी अध्ययन वाले राज्यों में 12% की तुलना में 8% परिवारों ने लेन देन विफलता का अनुभव किया था। इसके साथ ही एक लाख सत्तर हजार पहले ही महीने में पोर्टेबिलिटी के तहत अपनी पात्रता प्राप्त नहीं कर सके थे। ये सारी चुनौतियों को टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी फेल्योर द्वारा भी के दौरान भी राशन जारी करने के लिए विकल्प, वैकल्पिक विधि के अनुमति देना तमाम चुनौतियों का समाधान कर सकता है, तो टेक्नोलॉजी की भी चर्चा आप कर सकते हैं। फिर 81% जो पीडीएस डीलर है जो परिवार की को पोर्टेबिलिटी के तहत राशन जारी नहीं कर सके, उन्होंने खराब इंटरनेट कनेक्टिविटी को मुख्य कारण में से एक बताया। इसके ये इस बात का प्रतीक है कि जब आप इसकी चर्चा करें तो आपके पास कुछ डाटा होने चाहिए, कुछ डाटा रखिए, उसके बाद कुछ क्या प्रॉब्लम आ रही है उसको बताइए, और प्रॉब्लम जब भी प्रॉब्लम बताई जाए प्रॉब्लम की सॉल्यूशन को ज़रूर डिस्कस करना है, क्योंकि समस्या हमें पता होती है, उसका समाधान पता नहीं होता। तो आंसर लिखते समय इस बात का ध्यान रखना है कि एक अच्छा इंट्रोडक्शन वो किसी भी त-, प्र-, प्रकार से हो लेकिन अट्रैक्टिव हो। इंट्रोडक्शन के बिना, और इंट्रोडक्शन में इस बात की शुरुआत जरूर हो जानी चाहिए कि आप नेक्स्ट पैराग्राफ में किन चीज़ों को देने वाले हैं, फिर कुछ डाटा से बात करें और उसके बाद प्रॉब्लम बताते हुए इसका सोल्यूशन बताएं। यही एक अच्छा आंसर लिखने का हमारा तरीका हो सकता है। साथ ही ये प्रयास जरूर करना है कि इसमें कुछ चार्ट जरूर बनाएं, क्योंकि जीएस का पेपर लेंदी होने के साथ ही हमें उसमें अच्छे मार्क्स पाने के लिए कुछ ग्राफ बनाना बहुत ज़रूरी हो जाता है। नेक्स्ट, हाँ, एक देश, और उसके बाद जब कंक्लूजन लिखा गया तो लिखा गया एक देश एक राशन कार्ड योजना का उद्देश्य है कि देश में फर्जी राशन कार्ड को रोकने में मदद मिलेगी और देश में चल रहे भ्रष्टाचार को रोका जा सकेगा। इस योजना के लागू होने के बाद यदि कोई व्यक्ति एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाता है तो उसे राशन लेने में कोई परेशानी नहीं होगी। एक राष्ट्र एक राशन कार्ड स्कीम का फायदा प्रवासी मजदूरों को अधिक होगा और इससे इन लोगों को पूरा खाद्य सुरक्षा मिलेगी, जिससे आप ये भी लिख सकते हैं कि एसडीजी के 2 नंबर गोल को प्राप्त किया जा सकेगा। फिर आपके पास है कि 2022 में मनाए गए अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर प्रकाश डालते हुए बताएं कि योग कितने प्रकार के होते हैं। हम जानते हैं कि 21 जून को मनाया जाता है। इन सब की चर्चा आप करें, जो आपके पास इससे संबंधित डाटा हो उन्हें बताएं। जैसा याद हो तो यूएनओ के द्वारा कब में लाया गया था। मनाया कब गया था? तो 2015 में से 21 जून को प्रतिवर्ष मनाया जाता है। ये चर्चा आप कर सकते हैं। भारतीय प्रधानमंत्री के द्वारा इसे लाया गया था और 21 जून की तारीख इसलिए किया गया था कि यह उत्तरी गोलार्ध के वर्ष का सबसे लंबा दिन होता है। तो इन सब विशेषताओं की आप चर्चा करते हुए इस बात पे बल दे सकते हैं कि इंटरनेशनल योग दिवस भारत के भारत के द्वारा प्रस्तावित था, यूएनओ के द्वारा लाया गया था। और अगर करंट में आपको याद हो तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2022 की जो थीम हो कि मानवता के लिए योग तथा मानसिक कल्याण प्राप्त करने के लिए योग की भूमिका, इसे चर्चा करते हुए आप योग के प्रकार के बारे में बता सकते हैं। जैसे योग के प्रकार के बारे में वैसे हमें ज्ञान हो, वैसे हमें जानकारी कम हो पाती है, बट अगर हम ऐसे टेस्ट सीरीज और क्वेश्चंस को लगाते रहें तो ये जानकारी भी हमें प्राप्त हो जाती है। जैसे योगी के प्रकार, तो कर्म योग एक पश्चिमी कर्म योग क्या है? कर्म योग में बस इस बात को ही, इस बात की पुष्टि की जाती है कि इसमें निस्वार्थ गतिविधि और कर्तव्यों के साथ संलग्न हुए बिना, संलग्न हुए बिना और फल की चिंता के बिना, वही गीता के जो कर्मयोग का सिद्धांत है उसकी आप चर्चा कर सकते हैं कर्मयोग में। ज्ञान योग में क्या है? ज्ञान योग में क्या करते हैं हम? ज्ञान योग में आप आत्म, अंतरात्मा मन का ध्यान और अंतरात्मा प्रश्न, मतलब अपनी नॉलेज को गेन करते हैं, ये ज्ञान योग होता है। नेक्स्ट आपके पास भक्ति योग है। भक्ति में योग में क्या किया जाता है कि आध्यात्मिक या भक्ति के रूप में जाना जाता है। इसमें क्या होता है, आध्यात्मिक और भक्ति की चर्चा करते हुए आप भक्ति योग बता सकते हैं, जिसमें प्रेम भक्ति के माध्यम से आध्यात्मिक ज्ञान का सबसे बड़ा मार्ग, इसकी चर्चा कर सकते हैं। फिर क्रिया योग, क्रिया योग क्या है? ये एक शारीरिक प्रथा है। इसमें शारीरिक मुद्राएं, ऊर्जा, सांस नियंत्रण, प्राणायाम को ध्यान, जो हम योग करते हैं उसे क्रिया योग कहते हैं। इस प्रकार से आप आंसर को क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। तो कैसे कि एक इंट्रोडक्शन लिखा जाएगा, उसके बाद कैसे भारत की पृष्ठभूमि, भारत ने अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के लिए प्रयास किया और कैसे सफल रहा, फिर योग के बारे में बताएं कि कर्म योग, ज्ञान योग, भक्ति योग, क्रिया योग, इन सब की चर्चा करें और अंत में योग के बारे में कंक्लूजन जैसे लिख सकते हैं आप। जैसे योग को आसन तक सीमित होने की वजह से आंशिक रूप से ही समझा जाता है, लेकिन लोगों को शरीर, मन और सांस को एकजुट करने में योग के लाभों का एहसास नहीं है। किसी भी आयु वर्ग, किसी भी शरीर के आकार के व्यक्ति द्वारा योग का चयन और उसका अभ्यास किया जाता है। यह किसी के लिए भी शुरू करना संभव है। ये सभी स्टेटमेंट आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं और अपने आंसर को बेहतर बना सकते हैं। हाँ, ये ध्यान दें कि एक छोटा ग्राफ भी जरूर बनाया जाए जिससे आपको अधिक से अधिक नंबर प्राप्त हो सके।
इसी तरीके से जी ट्वेंटी के उद्देश्य, संरचना, प्रणाली के बारे में समझाएँ तो हम जानते हैं जी ट्वेंटी जो है विश्व के औद्योगिक देशों का संगठन है। अब ये कब बना, कैसे बना, ये कितनी जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करता है और कितने निवेश को आकर्षित करता है, ये सभी आंकड़े एकत्रित कर लें। फिर उसके उद्देश्य को देखें कि जी ट्वेंटी कब उसकी बैठक होती है, उसके उद्देश्य क्या होते हैं, इन सब की चर्चा करें और फिर कब शुरुआत हुआ इस पर और क्यों हुआ, इसकी बातों की चर्चा करते हुए आप जी ट्वेंटी के बैठक और उसकी विश्व में भूमिका, कार्यप्रणाली और कैसे क्या काम करती हैं, इन सब के बारे में बता सकते हैं, जो आपको मॉडल आंसर से भी पता लग जाएगा। नेक्स्ट एक क्वेश्चन है कि सिंगल यूज प्लास्टिक के प्रभाव पर चर्चा करते हुए इस पर लगाए गए प्रतिबंध में आने वाले चुनौतियों पर प्रकाश डालें। अब ये डालिए, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्यों सिंगल यूज प्लास्टिक का हमारे पास विकल्प नहीं है और ये पर्यावरण प्रदूषण में बहुत समस्या उत्पन्न कर रहा है, तो इसी को देखते हुए ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण हो जाता है। तो हमारे पास ये नॉलेज होना चाहिए क्वेश्चन में दिखाते समय कि सिंगल यूज प्लास्टिक क्या है। जो जैसा कि हमको पता है कि सिंगल यूज प्लास्टिक ऐसे प्रोडक्ट हैं जो एक बार इस्तेमाल करने के बाद उन्हें फेंक दिया जाता है। दूसरी बात क्या है, ये आसानी से डिस्पोज नहीं होते हैं, इनको डिस्पोज नहीं किया जा सकता, इन्हें रिसाइकल भी नहीं किया जा सकता है। और यही वजह है कि प्रदूषण को बढ़ाने में क्या है, सिंगल यूज प्लास्टिक अहम भूमिका निभाती है। इसके साथ ये भी चर्चा कर सकते हैं कि तकनीकी रूप से यह कितने, तो यह 40 माइक्रोमीटर या उससे कम की प्लास्टिक क्या होती है, सिंगल यूज प्लास्टिक कहा जाता है। और इसमें उदाहरण भी ले सकते हैं, कप, कैरी बैग, पानी या कोल्ड ड्रिंक की बॉटल, स्ट्रॉ, फूड पैकेजिंग आदि। सिंगल यूज प्लास्टिक करीब 7 से 5% ही रिसाइकल हो पाता है। अगर इन चीज़ों की आपने चर्चा कर दी तो पता लगेगा कि हाँ, आपको सिंगल यूज़ प्लास्टिक के बारे में क्या है, जानकारी है। फिर उसके प्रकार भी प्लास्टिक के सिंगल, सिंगल यूज़ प्लास्टिक के प्रभावों की चर्चा करें। जैसा कि हमने यहाँ पर बताया कि सिंगल यूज़ प्लास्टिक क्या है, क्यों ये पर्यावरण को प्रदूषित कर रहा है, तो आप देखिए फिर इसके प्रभाव की आप एक ग्राफ भी बना सकते हैं, चर्चा कर सकते हैं। तो क्यों, क्या प्रभाव है, तो प्रभाव पर्यावरण प्रदूषण है, डिस्पोजल का इशू है कि नहीं डिस्पोजल नहीं किया जा सकता। ये मानव हेल्थ पर, मानव हेल्थ पर अगर इसके इशू को देखेंगे तो क्या होता है, ये प्लास्टिक उत्पाद क्या होते हैं, कुछ प्लास्टिक उत्पादों में मौजूद विषाक्त पदार्थ जहर लगातार प्रदूषक मानव शरीर में प्रवेश कर जाते हैं और कैंसर सहित कई बीमारियों का कारण बनते हैं।
इसमें अगर देखें तो मनुष्य अकेले मछली यानी माइक्रोप्लास्टिक से प्रदूषित दूषित के माध्यम से, माइक्रोप्लास्टिक दूषित के माध्यम से मतलब जो मछली खाता है मानव, उसमें वो मछलियाँ माइक्रोप्लास्टिक का सेवन करती है और उसके माध्यम से एक वर्ष में थर्टी नाइन थाउजेंड से लेकर फिफ्टी टू थाउजेंड माइक्रोप्लास्टिक कणों का उपभोग मानव कर लेता है। तो हम देख सकते हैं कि कितनी बड़ी समस्या सिंगल यूज प्लास्टिक की उत्पन्न हो रही है। इसके साथ एक और बहुत बड़ी समस्या है क्या, समुद्री जीवन और जलवायु परिवर्तन। समुद्री जीवन और जलवायु परिवर्तन में भी क्या हमारे सिंगल यूज प्लास्टिक की बहुत बड़ी समस्या है। जैसे देख सकते हैं कि सिंगल यूज प्लास्टिक समुद्र तट पर औसतन 49% कूड़े का निर्माण करता है। फिर कार्बन डाइऑक्साइड का बढ़ना, ये प्लास्टिक से क्या हो रहा है, 500 मेगावाट क्षमता से लेकर 295 से अधिक कोयला आधारित बिजली संयंत्र के बराबर ये क्या करता है, कार्बन का प्रदूषण करता है। ये उदाहरण देकर भी हम समझा सकते हैं कि सिंगल यूज प्लास्टिक कितनी, कितने बुरे प्रभाव दे रहा है। फिर विकासशील देशों पर भी अधिक प्रभाव है, इसकी भी आप चर्चा कर सकते हैं। सिंगल यूज प्लास्टिक अब चूंकि लगाने पर हमारे लगाने पर सरकारें प्रयास कर रही हैं, तो आप इससे जुड़ी कोई समस्याओं की चर्चा करें कि क्या चुनौतियां आ रही हैं। तो सबसे बड़ी जो समस्या है वो कोई विकल्प नहीं है और ह्यूमन के हैबिट में वो चीज़ें आ गई हैं कि वो कैसे उन चीज़ों को यूज बैग के रूप में, कप के रूप में, प्लेट के रूप में यूज़ कर रहा है। उसके साथ ही क्या है, सिंगल यूज़ प्लास्टिक चिकित्सा उपकरणों में भी यूज हो रहे हैं, उपयोग के लिए सुरक्षित रखने में मदद करता है। ऐसे में इसके भी विकल्प आपके पास नहीं है। फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री हो या हार्डवेयर, खिलौना, खाद्य प्रसंस्करण, खाद्य वितरण जैसे क्षेत्र पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो जाएंगे। आप इनकी चर्चा कर सकते हैं कि कितनी बड़ी समस्या है कि इनका विकल्प नहीं है। पैकेजिंग उद्योग जो है वो भी बुरी तरीके से प्रभावित होंगे। जैसे बिस्किट क्षेत्र देखें, नमक, दूध आदि जैसे उत्पादों की आपूर्ति क्या होगी, बाधित हो जाएगी। साथ ही साथ नौकरियों और राजस्व का भी नुक-, राजस्व का भी नुकसान होगा। प्र-, प्रतिबंध से प्लास्टिक निर्माण उद्योग में राजस्व की हानि के साथ नौकरी का भी नुकसान होगा। इसे भी आप आंकड़ों के माध्यम से दिखा सकते हैं। मनोवृत्ति में परिवर्तन, ये बहुत बड़ी समस्या है। क्यों? क्योंकि इसमें मानव जो उपयोग के लिए हैबिचुअल हो चुका है उसे प्लास्टिक के लिए जिम्मेदारी नहीं लेता है, उसे इन खतरों का एहसास है लेकिन वो बदलाव के लिए तैयार नहीं है। यही मनोवृत्ति सबसे बड़ी समस्या हो रही है। तो फिर आपको सोल्यूशन भी लिखना चाहिए। सोल्यूशन अगर टाइम कम हो तो एक ग्राफ के द्वारा भी बना सक-, बता सकते हैं आप कि गवर्नमेंट के स्तर पर क्या करना चाहिए, सिटीजन के स्तर पर आप क्या कर सकते हैं।
और वर्ल्ड लेवल पर क्या किया जा सकता है, इन तथ्यों को अगर इसमें सम्मिलित कर दिया जाए तो समस्या के साथ आप समाधान पर भी प्रकाश डालें। हाँ, ये कह सकते हैं कि सरकार से लेकर समाज तक अगर आगे बढ़कर इन समस्याओं को एकजुटता के साथ निपटाने का प्रयास करता है तो कोई भी ऐसी समस्या नहीं है जिसका समाधान प्रस्तुत नहीं किया जा सकता। तो ऐसे जब उत्तर, जब आंसर लिखे तो बिना सोल्यूशन के कोई भी आंसर पूरा नहीं हो सकता। इसलिए याद रखें कि प्रॉब्लम डिस्कस के बाद भले ही उसे ग्राफ के माध्यम से या किसी भी टू लाइन के माध्यम से, लेकिन ये जरूर बताएं कि प्रॉब्लम का समाधान क्या हो सकता है। इस तरीके से अगर आंसर को लिखने का प्रयास करेंगे तो आंसर में एक परफेक्शन आ सकता है जो आपको एग्जाम में अच्छे नंबरों को दिला सकता है। तो संस्था में जो टेस्ट सीरीज चल रही है, इसी तरीके से जो करंट अफेयर के इशू है इसके माध्यम से आपको एक मॉडल आंसर प्रोवाइड किया जा रहा है, जिसको आप अपने करंट के रिवीजन के रूप में भी ले सकते हैं, मॉडल आंसर के रूप में भी ले सकते हैं और अपनी तैयारी को मजबूत बना सकते हैं। तो अभी DAY 5 चल रहा है, तो ये देखिए कौन-कौन से, कौन-कौन से कोर्स चल रहे हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं art and culture, art and culture, modern history, post modern, world history, geography, society, polity, governance, international relation, economic, disaster management, environment, international security, science and technology, ethics की, एथिक्स का थ्योरी पार्ट और केस स्टडी। ये सभी आपको जीएस टेस्ट सीरीज के माध्यम से, जैसा कि डेट भी दी गई है, प्रोवाइड किया जा रहा है। उसके बावजूद ये जो बैच है वो स्टार्ट है कब, ट्वेंटी, ट्वेंटी थ्री जून से स्टार्ट हो गया है, जिसमें किसी भी प्रकार से संपर्क के लिए आप दिए गए स्क्रीन नंबर पे कॉल कर सकते हैं। और इसके साथ ही जीएस के टेस्ट सीरीज के साथ, जीएस टेस्ट सीरीज के साथ ही समाजशास्त्र, राजनीति विज्ञान में और अंतर्राष्ट्रीय संबंध, इतिहास और भूगोल के ऑप्शनल भी सब्जेक्ट चलाए जा रहे हैं। उस ऑप्शनल सब्जेक्ट में फोर क्या है, सेक्शन वाइज टेस्ट सीरीज होगी, सेक्शनल टेस्ट सीरीज है, और फोर क्या है, फुल लेंथ टेस्ट है, जिसके माध्यम से आपको लगभग 200 आंसरों का, 200 क्वेश्चन क्वेश्चन और उसके मॉडल आंसर प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। तो आप टेस्ट सीरीज से जुड़कर उसका लाभ ले सकते हैं और अधिक से अधिक प्रैक्टिस करके अपनी तैयारी को मजबूत कर सकते हैं। धन्यवाद।